हाय फ्रेंड्स, मैं अपूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MP SUCCESSORS में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Madhya Pradesh daily current affair की series 36 के बारे में। और आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे 10 अगस्त 2020 का CURRENT AFFAIRS। तो 10 अगस्त 2020 से मध्य प्रदेश के जितने भी CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन बन सके हैं, आज हम उनको यहाँ पर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर है, हाल ही में विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया गया है? तो ऑप्शन नंबर डी हमारे यहाँ पर राइट आंसर होगा, 9 अगस्त। हाल ही में विश्व आदिवासी दिवस, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं वर्ल्ड ट्राइबल डे, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है, इसको हम बोलते हैं वर्ल्ड ट्राइबल डे, ठीक है। वर्ल्ड ट्राइबल डे ये मनाया गया है 9 अगस्त को, ठीक है। और ये आदिवासी इस दिन क्या करते हैं, आदिवासी एक दिन मवेशियों के साथ बिताते हैं और पूरा गांव जो है संरक्षण का संकल्प लेता है, ठीक है। और 9 अगस्त 1995 को पहली बार विश्व आदिवासी दिवस का आयोजन किया गया था, ठीक है। ये जो है पहली बार 9 अगस्त, ठीक है, 1995 को पहली बार मनाया गया था, ठीक है, विश्व आदिवासी दिवस या वर्ल्ड ट्राइबल डे, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। और ये दिवस जो है दुनिया भर में आदिवासियों का सबसे बड़ा दिवस है। इसका जो मूल उद्देश्य है वो है आदिवासियों के अधिकारों की सुरक्षा एवं उनके मतलब उनको बढ़ावा देना, उनकी जाति को, ठीक है। तो इस उद्देश्य से प्रतिवर्ष विश्व आदिवासी दिवस या वर्ल्ड ट्राइबल डे मनाया जाता है, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। यहाँ पर हम बात करेंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन की। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश के किस जिले में डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड डीएमएफ, ठीक है, जिसका जो है शॉर्ट फॉर्म होता है DMF, sorry DMF, district mineral fund से सबसे ज़्यादा रुपए खर्च किए गए हैं। तो अगर हम यहाँ पर बात करें कि मध्य प्रदेश के किस जिले में, तो यहाँ पर है ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर, धार, ठीक है। मध्य प्रदेश के किस, मध्य प्रदेश के जो है धार जिले में डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड डीएमएफ से सबसे ज़्यादा रुपए खर्च किए गए हैं, ठीक है। और ये जो है ये करीब कितने रुपए हैं ये, तो सवा दो करोड़ रुपए, ठीक है, ये करीब सवा दो करोड़ रुपए हैं, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो पहले नंबर पर ये आया है यहाँ पर धार जिला, और अगर हम सेकंड नंबर पर बात करें यहाँ पर तो है जबलपुर, ठीक है।
यहाँ पर कौन सा है? तो जबलपुर है, ठीक है। फर्स्ट नंबर पर है यहाँ पर धार, सेकंड नंबर पर है जबलपुर, ठीक है। तो यहाँ पर दूसरे नंबर पर जबलपुर ज़िले में, और जबलपुर ज़िले ने कितने करोड़ रुपए खर्च किए हैं? तो यहाँ पर करीब एक करोड़ तीन लाख रुपए के करीब राशि खर्च करने की अनुमति सरकार ने दी है किसको? जबलपुर को, ठीक है। तो जबलपुर का भी आप याद रखना, ये सेकंड नंबर पर है। इसने कितनी राशि खर्च करने की अनुमति इसे मिली है? तो एक करोड़ तीन लाख रुपए, ठीक है। और अगर मैं आपको बताऊं कि ये डीएमएफ की जो राशि है ये स्वास्थ्य, शिक्षा, कुपोषण और विकास कार्यों पर खर्च की जाती है और यह राशि उन्हीं क्षेत्रों में खर्च की जाती है जहां से उत्खनन किया जाता है, ठीक है। ये जो डीएमएफ है, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड, ये जो है किसी खनिज की रॉयल्टी का तीस फीसदी हिस्सा डीएमएफ में जमा होता है, ठीक है। एक डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड है, तो इसमें क्या होता है कि जो जहाँ भी जो खदानें वगैरह हैं और जो खनिज संसाधन प्राप्त होते हैं जिस भी ज़िले से, तो उसकी जो रॉयल्टी होती है उसका तीस फीसदी हिस्सा डीएमएफ में जमा होता है, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड में। तो सरकार क्या करती है कि जो डीएमएफ का फंड जो तीस प्रतिशत जमा होता है वही फंड जो है वो ज़िलों को खर्च करने के लिए देती है, ठीक है। तो सरकार ने डीएमएफ से प्रदेश के तेरह ज़िलों को कोरोना संक्रमण के मैनेजमेंट के लिए टोटल कितने रुपए दिए हैं इस साल? तो nine eight nine point seven crore, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, नौ सौ नवासी दशमलव सात करोड़ रुपए खर्च करने की अनुमति सरकार ने डीएमएफ के माध्यम से प्रदेश के तेरह जिलों में, ठीक है, कोरोना संक्रमण के मैनेजमेंट के लिए दी है। तो इतना भी आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। और सबसे ज़्यादा अगर रुपए की बात करें किस ज़िले को मिले हैं इससे, तो धार को मिले हैं, ठीक है। और सेकंड नंबर पर कौन है? जबलपुर, ठीक है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर थर्ड नंबर क्वेश्चन की। हमारा थर्ड नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश आरटीओ ऑफिस, ठीक है, आरटीओ ऑफिस जिसको बोलते हैं परिवहन कार्यालय के सिस्टम में सुधार लाने के लिए पब्लिक फीडबैक अनिवार्य करने की शुरुआत पायलट प्रोजेक्ट के रूप में प्रदेश के किस शहर या शहरों से की जा की जाएगी? तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है, दोनों से, इंदौर और भोपाल, ठीक है। मध्य प्रदेश के इंदौर और भोपाल, इन दोनों शहरों में जो है आरटीओ ऑफिस में या जो जिसको हम बोलते हैं परिवहन कार्यालय, वहाँ पर जो है मैनेजमेंट सिस्टम में सुधार लाने के लिए पब्लिक फीडबैक देना अब अनिवार्य होगा। जितने भी लाइसेंस यहाँ पर बनाए जाएंगे, ठीक है, उनमें पब्लिक फीडबैक देना आपको अनिवार्य होगा ऑफिस में, जिससे और ये कार्य जो है ये पायलट प्रोजेक्ट के रूप में प्रदेश में शुरू किया जाएगा, ठीक है।
इससे क्या होगा, सिस्टम में सुधार आएगा, ठीक है। इंदौर एंड इंदौर एवं भोपाल से इसकी शुरुआत की जा रही है और लर्निंग लाइसेंस और वाहनों का रजिस्ट्रेशन कार्ड लेने से पहले अब आवेदकों को आरटीओ अधिकारियों को सिस्टम में सुधार लाने का फीडबैक देना जरूरी होगा, ठीक है। और साथ ही साथ अब यहाँ पे एक और चेंजिंग आएगी कि जो हैवी ड्राइविंग लाइसेंस वाले आवेदक होंगे, लेने वाले आवेदकों को आरटीओ परिसर में एक दिन की अनिवार्य ट्रेनिंग से भी गुजरना होगा, ठीक है। जो भी अब जो हैवी ड्राइविंग लाइसेंस बनवाएगा तो उसको जो है एक दिन की ट्रेनिंग भी वहाँ पर आरटीओ ऑफिस में देनी होगी, ठीक है। उसके बाद उसका ड्राइविंग लाइसेंस पास होगा, ठीक है। तो ये पूरा सिस्टम इन्होंने मध्य प्रदेश सरकार ने बनाया है, ठीक है। और सिस्टम में सुधार लाने के लिए पब्लिक का फीडबैक लेना जरूरी है। इसकी शुरुआत कहाँ से होगी, तो भोपाल एवं इंदौर से की जा रही है, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। यहाँ पर हम बात करेंगे फोर्थ नंबर क्वेश्चन की। हमारा फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश में सीआरपीसी, ठीक है, सीआरपीसी की किस धारा के तहत अब जो भी अपराध दर्ज होंगे उनका खात्मा अदालत की मंजूरी के बाद संभव होगा। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सीआरपीसी की धारा 173, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे सीआरपीसी की जो धारा है एक सौ तिहत्तर, सीआरपीसी की एक सौ तिहत्तर धारा के तहत अब जो भी अपराध दर्ज होंगे उनका खात्मा अदालत की मंजूरी के बाद संभव होगा, ठीक है। सीआरपीसी की धारा एक सौ तिहत्तर के तहत ये तय किया गया है कि जो अपराध दर्ज होगा उसकी रिपोर्ट अदालत को देनी होगी, चाहे चालान के रूप में हो या खात्मे के रूप में हो, ठीक है। और यहाँ पे बताया गया है कि जब तक अदालत मंजूरी ना दे तब तक उसे खत्म नहीं माना जा सकता है। अदालत चाहे तो अन्य अधिकारी से फिर से जांच करवा सकता है, ठीक है। और मध्य प्रदेश पुलिस मुख्यालय ने इस संबंध में सभी जिलों के एसपी को निर्देश जारी किए हैं। पहले क्या होता था कि जैसे पुलिस स्टेशन में किसी ने कोई अपराध दर्ज किया तो जो अपराध होते थे अगर पुलिस उनकी कार्यवाही करे और कोई सुराग या उसके बारे में कोई जानकारी ना मिले तो पुलिस क्या करते थे, उस केस को क्लोज्ड कर देते थे, ठीक है, बंद कर देते थे उस उस अपराध को, ठीक है, उस शिकायत को जो दर्ज करी गई थी उसको बंद कर देते थे फाइल को, ठीक है, ख़त्म कर देते थे। तो अब ऐसा नहीं होगा। अब जब तक अगर कोई सुराग नहीं भी मिले तब भी जो है पुलिस उस अपराध जो दर्ज करी गई है उस केस को ख़त्म नहीं कर सकते। अगर उन्हें उस केस को ख़त्म करना है तो उनको जो है अदालत की मंजूरी लेनी होगी, ठीक है। तो ये जो पूरा सिस्टम है ये सीआरपीसी की धारा एक सौ तिहत्तर के तहत प्रदेश में लागू किया गया है अब, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। आगे हम यहाँ पर बात करेंगे फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की।
हाल ही में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर संघ चालक मोहन भागवत जो है वो कितने दिवसीय दौरे पर भोपाल आए हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा, दो दिन, ठीक है। जो यहाँ पर मध्य प्रदेश में ये दो दिन के लिए आए हैं और ये मध्य प्रदेश के किस शहर में आए हैं? तो भोपाल में। और जो मोहन भागवत जी हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर संघ चालक हैं, ठीक है। ये जो है 9 अगस्त को भोपाल आए थे और उन्होंने जो है प्रदेश में प्रमुख कार्यकर्ताओं के साथ वन टू वन चर्चा कर कोरोना संकट में स्वयंसेवकों के सेवा कार्यों की समीक्षा की, ठीक है। और संघ प्रमुख के सामने सेवा कार्यों का प्रेजेंटेशन भी किया गया यहाँ पर, ठीक है। और ये 9 और 10 अगस्त भोपाल में रहेंगे, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जो सर संघ चालक हैं ये कौन है? तो मोहन भागवत हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, सिक्स नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश के बड़ा मलेरा विधानसभा क्षेत्र जो उपचुनाव है, बड़ा मलेरा विधानसभा क्षेत्र उपचुनाव के लिए कांग्रेस पक्ष से किसे प्रभारी नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा, डॉक्टर स्मिता खरे, ठीक है। डॉक्टर स्मिता खरे जी जो हैं ये इनको बड़ा मलेरा विधानसभा क्षेत्र, बड़ा मलेरा विधानसभा क्षेत्र उपचुनाव के लिए कांग्रेस पक्ष से प्रभारी नियुक्त किया गया है, ठीक है। मध्य प्रदेश महिला कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष जो है वो है मांडवी चौहान और इन्होंने ही कमलनाथ के निर्देशन एवं अनुशंसा पर डॉक्टर स्मिता खरे को बड़ा मलेरा उपचुनाव के लिए प्रभारी नियुक्त किया है, ठीक है। डॉक्टर स्मिता जो हैं ये ब्लॉक एवं मंडल में महिलाओं को उपचुनाव में सक्रिय भागीदारी के लिए प्रेरित करेंगी, ठीक है। और ये जो है यहाँ पर आपको पता है कि 27 सीटों पर उपचुनाव होने हैं, ठीक है। तो उसी के लिए एक जो क्षेत्र है विधानसभा क्षेत्र बड़ा मलेरा, ठीक है, वहाँ पर जो है कांग्रेस पक्ष ने डॉक्टर स्मिता खरे को प्रभारी नियुक्त किया है उपचुनाव के लिए, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। इस टाइप से आपके जो करंट अफेयर के क्वेश्चन थे आज के ये कंप्लीट हो गए हैं। और यहाँ पर हम बात करेंगे स्टैटिक जीके की, तो इसमें आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है आज के लिए, ठीक है, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। यहाँ पर है मध्य प्रदेश के किस जिले में महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है, ठीक है। तो ये आपको बताना है। यहाँ पर है धार, डिंडोरी, छतरपुर और निवाड़ी, चार यहाँ पर मध्य प्रदेश के जिले दिए गए हैं। एक आपका इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है, तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। यहाँ पर हम बात करेंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन की। यहाँ पर है मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे, तो चार ऑप्शन यहाँ पर दिए हुए हैं, इसमें भी एक सही आंसर है, वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। तो आपको दोनों जो क्वेश्चन है इनके आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है और नेक्स्ट डे इसका जो आंसर है वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है।
इस टाइप से आपके जो स्टैटिक जीके के क्वेश्चन है ये भी कंप्लीट हो जाएंगे। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर में आए हुए क्वेश्चन है, ठीक है। और आज हम यहाँ पर बात करेंगे आठ अगस्त दो हज़ार, सॉरी यहाँ पर जो है आपके नौ अगस्त के होंगे। नौ अगस्त 2020 के जो प्रश्न मैंने दिए थे आज उनके जो आंसर होंगे उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट क्वेश्चन था वो था आपका कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक संख्या किस पशु की है। तो अगर हम यहाँ पर बात करें तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक संख्या की अगर हम बात करें तो वो बकरी की है, ठीक है। तो ये आ, मतलब इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी बकरी। यहाँ पर हम बात करें सेकंड नंबर क्वेश्चन की कि मध्य प्रदेश की फसलों में किसका रकबा ज़्यादा है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो खरीफ फसल का, ठीक है। मध्य प्रदेश में जो खरीफ की फसल है उसका रकबा ज़्यादा है, ठीक है। खरीफ की फसल सबसे ज़्यादा उगाई जाती है मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। तो इस टाइप से जो आपके दो क्वेश्चन थे ये मैंने आप लोगों को बता दिए हैं। तो इस टाइप से ये पूरी पीडीएफ कंप्लीट होती है और इसकी पीडीएफ की आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.